है खूंप है अप एक है लो नीड़ रोस हो दजोश है अगें हाँ दजोश है और गेंग केमेस्ट्री कंप्लीट जैसे की दिया हमने वैसे ही आपके लिए complete inorganic chemistry लेकर आएं एकदम बहुत ज़ादा fun होने वाला है inorganic chemistry के lectures आपके एकदम fun से भरे होंगे never four lectures होंगे इन और प्रेक्टरी के ठीक है ये पहला lecture है आपका periodic table तो inorganic chemistry को पढ़ने के बेटा कुछ basic rules है ठीक है वो आपको follow करने रहेंगे पहले तो ये जान लेते कैसे पढ़ना हमें inorganic chemistry inorganic chemistry में देखिए कुछ chapters है like आपके periodic table chemical bonding जिनका NCRT बहुत ज़ादा बहुत ज़ादा fruitful नहीं है तो उनको हम notes के तुरू जाएंगे और जहाँ जहाँ NCRT dose की ज़रूरत होगी कुआ हम notes में incorporate कर देंगे NCRT की चीज़े बाकी rest of the chapters हम लोग completely NCRT की line by line जाएंगे बिल्कुल biologic तरह ठीक है तीन बात है आपको inorganic chemistry के लिए बहुत अच्छे ध्यान दखने है पहली तो है हर चीज के region की पीछे नहीं भागना है बिटा आप किसी भी institute में पढ़ा रहे हूँ ठीक है आकास में पाताल में कहीं भी पढ़ा रहे हूँ ठीक है हर चीज के सिर्फ inorganic chemistry के लिए बता रहा हूँ हर चीज के region की पीछे नहीं भागना है आपको inorganic chemistry एक ऐसा subject है जहां आपको exception के अंदर exception मिल जाएंगे हो सकता है जहां मैं आपको बोला हूँ आपको यह चीज याद रखनी है वहीं कोई एक teacher आपको explanation देता लेकिन वही teacher अपने ही explanation से contradict कर जाएगा जब उसका ही exception एक और आ जाएगा तो जहां भी मैं आपको बोलूँ कि यह चीज आपको याद रखनी है वह चीज उसको as it is mug up कर लेना ठीक है हर जगे नहीं बोलूँगा हर जगे कोसर करूँगा कि ज़्यादा ज़्यादा explanation दूँ लेकिन कहीं कहीं ऐसा point होता जहां पे हमें explanation से ज़्यादा यह रहेगा कि हम उसको mug up कर ले इन दा एंड हमें inorganic chemistry पढ़के खतम करने है कहीं भी आपका MBBS में कहीं भी यूद नहीं आने वाला ऑसको जाके रिवाइस करनें उसके नोट्स करनें नोट्स जालब करनेमिंशन इन ओर फाक्राट करने जिस दिन जो पढ़ाई जाए उस दिन उसीा को पढ़ना है और उससोती साथ उसको सबिपर擊ेंट है इन दौनों और यह सबसे इंप्रश्ग गरनें थाइि then आगे बढ़ते हैं period table and classification basically periodic table आज तक आप लोग इतना ज्यादा सुनते रहे होगे कि almost सभी को पता होता period table क्या है देखिए period table क्या है basically आज तक जितने भी element discover हुए 180 याज से भी ज्यादा हो जाएंगे future में भी तो इनको एक prototype में arrange करना उनकी properties के basis पे उनकी अलग-अलग जो और भी criteria उनकी basis पे उनको arrange करना एक prototype में उसको क्या बोला गया है periodic table ठीक है classification क्या है classification की need क्यों है सब लोग जानते हैं बटा कि बहुत ज्यादा elements हो रहे हैं तो उनको कैसे study किया जाए it's getting quite impossible to study each and every element after all कई सारे element की properties सेम हो रही थी तो scientist ने एक दिमाग लाया है क्यों होना जिनकी properties सेम हो उनको किसी न किसी criteria को follow कराया जाए और उनको same properties वाले elements को same same category में classify कर दिये जाए तो classification के बहुत सारे अटेम टुए अनगिना scientist की मेहनत के बेजोड मेहनत के बाद यह आपका period table इस prototype में बनकर आया है ठीक है हम लोग सबसे पहले periodic table में जैसा दिख रहा है 108 element है period table के सभी element को याद कैसे करना है उस पे focus करें ठीक है तो सबसे पहले आपका यह one a group यानी one यह आपका two a यानी second group ऐसी P block है यह आपका D block है ठीक है यह a block है तो हम लोग सबसे पहले focus करेंगे S block पर S block के element कौन से है hydrogen lithium sodium तो देखो आप लोग आजकल बहुत ज़्यादा memes का fashion चला है तो यह चीद देखते होगे के engineering student last night fight आकर दिन में पढ़ते हैं पर भगवान से प्रातना करते हैं यह बगवान इस वार पास करा दे ठीक है 3D8 में भी देखा होगा तो सेम लीना का भी case था ठीक है बटा वो क्या करती है भ देन second group के element की trick क्या है पहले क्या होता था बेटा जब मैं चोटा था तो बहुत आसानी से कुछ भी चीज नहीं मलती दी आजकल क्या है चोटे-चोटे बच्चे पापा प्लेस्टेशन दिला दो पापा बुलेट पापा कार तुरन पापा लो बेटा ये लो वो लो मैं अप देन मेरे भाइड ने बोला था कि हम लोग कलेक्शन करेंगे कलेक्शन से साइकल लेकर आएंगे तब दो तीन महिने के कलेक्शन के बाद मेरी 2012 में 2012 में साइकल आई थी थी ठीक है हरकुलीस की आजकल क्या है CVST का बढ़वक पाप प्लेस्टेशन 5 पाप आइफोन 6 7 8 9 10 इन बेटा मांगे कार्ड स्कूटर बाप राजी समझ ने बेटा सेकंड की ट्रिक क्या है बेटा मांगे कार्ड स्कूटर बाप राजी देन पी ब्लोक में पहला ग्रोप आपका बोरोन का ठीक है बोरोन का स्टोरी के साथ शेर करते हैं इसको जिसे बाल गनेस थे ना बेटा एक बाल गनेश इन थाइलेंड ठीक है बाल गनेश हिमालय से घुमते हुए थाइलेंड पहुंच गए तो सिभ जी के सभी जगे दूत है तो उन्होंने ख़बर दी उनको कि बाल गनेश उन्होंने ख़बर दी उनको कि बाल गनेश आपके थाइलेंड में इस्पॉर्टेड है तो तो शिप जी ने क्या बोला चले शिप जी संग पारवती शिप जी उनके पृता जी है तो पिता जी हमें स aumento थे उनका बच्चा भेग़ ले ना तो उन्होंने बोला पारवती जी से चले सिव जी संग पारवती ठीक है चले सिव जी संग पारवती ठीक है मम्मी क्या है अरे यार बच्चे की प्राइवेसी में दखल मत दो ठीक है मम्मी ऐसी हो ठीक है करने दो समस्दार है बढ़ा हो गया ठीक है तो पारवती जी संकर जी को मना करती है मत चलो, तो संकर जी क्या बोलते हैं, ना पगली ऐसे सब बिगण जाएगा, ठीक है, बाल गने सिंथ आइलेंड, ठीक है, देन, चले सिप जी, संग पार्वती, उसके बाद पार्वती जी ने आर्गिमेंट किया कि उसकी प्राइवेसी में दखल मत दो, तो संकर जी ने क्या बोला, ना पगली ऐसे सब बिगण जाएगा, ठीक है, तो समझ में आया है, ये तीनों ग्रूप आपके हो गए ना, 13, 14, 15, देन आपका ऑक्सीजन फैमिली, देखो, अभी जब आपका 17 जुलाई को, 17 जुलाई को आपका जो नीट हुआ था, उस दिन, जनरली नीट सॉलव गेंग होती है, जो MBBS इस्टुएंट होते है, किसी और का पेपर जाके दे देते हैं, तो इस चीज़ को अवाइड करने के लिए, हमारे कॉलेज में एक मेंडेटरी टेस्ट था वेटा, ठीक है, 17 जुलाई को दो से पांच के बीच में, मेंडेटरी टेस्ट था, उसमें सब टीपो, मोबाइल से टीपो, एक दूसरे टीपो, मगर स्टाइल से, हमें नहीं देखना चाहिए, ओ स्टाइल से टीपो, ओ स्टाइल से टीपो, ओ स्टाइल से टीपो, ठीक है, MBBS में सब लोग एक दूसरे चीटिंग करते हैं, एक दूसरे को पास कराते हैं, कैसे करते हैं, style से cheating करके then आता है आपका florin family फिर कल बाहर आई आउंटी ठीक है फिर फिर कल बाहर आई आउंटी समझ रहा है यह हो गई आपकी florin family last step का P block में inert gases एक खलाडी था अगर कर जिसको किरकेट में इंट्रेक्ट होगा वो जानता हुगा अगर कर खलाडी एक ऐसा खलाडी था जो सबसे जादा बार 0 प्याउट हुगा आज कल तो tail enders भी बहुत मारते है मस्त बैटिंग करने वाले आ रहे है tail enders जो भी आता है खुब दम से मारता है पैट कमिंस को देखते होगा अस्टेलिया में बहुत दम से मारता है लेकिन पहले क्या होता था जो बॉलर होता था वो बॉलिंग ही कर पाता था बैटिंग बैटिंग नहीं तो अगर कर एक ऐसा खलाडी था जो बार बार जीरो पर आउट होता था है ना अगर कर जीरो रण पर उसके बाद आता है आपका डी ब्लॉक ठीक है डी ब्लॉक में देखो बैटा अगर अगर आपको इतने याद है तो सारे सारे आपके गुरूब वाइज आ जाएंग देखिए आपको 4D 5D सीरी से डायरेक्ट पीरेड वाइस कुश्चन नहीं आता है लेकिन आपका किसी भी गुरूप से आपका गुरूप वाइस कुश्चन जड़ी आ सकता है तो गुरूप आपके सब के आद हो नहीं ठीक है तो कैसे होंगे देखिए निमोनिक के साथ इनकाउंटर होगा बिटा सारे सारे एक बार में याद आजाएंगे ठीक है तो आपको ऐसे नहीं लगना चाहिए कि यादी करना यादी करना आप उसको अभी पढ़िए जब रिवाइस करेंगे तब पढ़िए जितनी बार रिवाइस करेंगे तब पढ़ वो नोबीता टेंटलम क्रोमाटन मौलेब डेनम मतलब टंगेश्टन मन तक रे फेरस रोदेनियम रोदेनियम कौन रहेगा आयर लेंड नहीं पढ़ोगे तो पिटोगे निकिल पेलेडियम प्लेटिनम copper, silver, gold coinage metal zinc, cadmium, mercury ठीक है तो पूरा का पूरा आपका d block होगे इसके साथ second year लाएंगे T.5, वो नोबीता chromatin, मन्तक, रे फेरस कौन रहेगा Ireland नहीं पढ़ोगे तो पिटोगे copper, silver, gold, zinc, cadmium, mercury ठीक है, यह होगे आपका d block history बेटा, जैसा के मैंने आपको dhubayriner के बारें बताया, dhubayriner ने क्या बोला था बेटा, तीन-तीन element में उसने classify किया था सभी element हूँ, तीन-तीन के group ने उसने क्या बोला, अगर a, b, c तीन element है, तो a and c का average होगा आपका b का molecular mass, ठीक है, यानि atomic mass बोलते हैं बेटा, जैसे कि अगर a का atomic mass plus c का atomic mass upon 2 अगर इनका average कर दू में, तो b का atomic mass आजाएगा, ठीक है, तो उसने क्या बोला था, a का atomic mass ले लो, c का atomic mass ले लो, दोनों का average कर दो तो b का approximate atomic mass आजाएगा, तो इसने तीन-तीन के group में elements को classify कर दिया ठीक है, identification of tried के लिए condition क्या है, ठीक है, पहली बात तो के condition, same chemical properties, इन तीनों element की properties कैसी होंची, same होंची, ठीक है, और दूसी condition क्या थी, दूसी condition थी, b का जो mass है, वो average होंची, a और c के, ठीक है, अब देखी, tried कौन-कौन follow कर सकते हैं, देखो बेटा, अगर a और b के बीच में 8 का gap है, b और c के बीच में 8 का gap है, तो tried बना सकते हैं 18, 18 का gap है, तो tried बना सकते हैं, 8 और 18 का gap है तो tried नहीं बनेगा, 18 और 32 का gap है, तो भी tried नहीं बनेगा, ठीक है, तो tried के लिए A और B और B और C में जो Atomic numbers का difference है वो कितना कितना हो जी एक्वल एक्वल 88 होना चाहिए या 1818 होना चाहिए ओके देखो Trides के example कौन से है Lithium, Sodium, Potassium Sulfur, Selenium, Tellurium Iron, Cobard, Nickel Calcium, Estroncium, Barium Oxygen, Sulfur, Selenium ठीक है इन में देखो यह दोनों की दोनों condition Follow होंगी पेटा Same chemical properties होंगी और B का जो atomic mass होगा वो average होगा A और C के तो यह सारे आपके क्या है Trides के example ज्यादा जरूरी नहीं है ठीक है? Least important है इनको देख के आगे बढ़ो Generally in case of D block and F block Trides rule is not followed Except Second year लाएंगे AC Second year लाएंगे में Trides rule Follow that ठीक है तो यह तीनों क्या है Trides form कर रहे है Generally three elements belong to same group Except Generally जो आप Trides बनाते हो गटा Same group में होते हैं element समझे रहे हो? जैसे देखो यह same group के, same group के, same group के Same group के, same group के तो जो hydrogen, fluorine, chlorine का Trides है गटा यह अलग-अलग group के हैं ठीक है? तो exception है यह Same group से belong करने चाहिए ज्यादातर element Except hydrogen, fluorine, chlorine Okay Since hydrogen is a notorious element It can be placed with alkali metals As well as halogen देखो, hydrogen क्या करता है? Plus one oxidation state भी सो करता है तो alkali metals की तरह भी यह करता है Minus one भी सो करता है तो किस की तरह है? Halogen की तरह भी यह करता है तो hydrogen को periodic table में notorious element बोला गया है कभी उसको halogen साथ place किया जाता है कभी उसको alkali metals साथ place किया जाता है तो यह क्या है? Notogious element जैसे हमने जो NEET 2022 की introduction video बनाई थी announcement video बताई थी उसमें भी बोला था don't be a hydrogen ठीक है? तो जो यहाँआँआँआँआँआँआँडर करता है ओके? डोबे राइनर क्यों चल बसे? बेटा इनका law validity नहीं था बहुत few elements थे जो इनके try to follow कर रहे थे जबकि discover बहुत सारे हो सके थे ठीक है? तो इनका चल बसना पक्का था next time थे हमारे Newlands law of octaves इन्होंने बेटा क्या बताया? यह बहुत जहाँ संगीत प्रेमी थे इन्होंने बताया कि जो musical notes होते है सारे गामा पाधानी सा तो हर एक जैसे सारे गामा पाधानी सा यह आपका 8th है न सा फर्स्ट से repeat कर गया न सा musical note आपका तो ऐसे ही उन्हों similar बोलाता है कि हर एक 8th element physical and chemical properties repeat करता है जैसे 1 के बाद क्या आएगा आपका 8th 8 आएगा यहाँ पे यहाँ 9 आएगा यहाँ 10 आएगा तो 1 number पे जो element आएगा उसके जैसी similar properties होंगी 8 number पे आने वाले element के ठीक है जैसे musical note आपके repeat करते है सारे गामा पाधानी सा ठीक है तो इनका भी law 20 के बाद valid नहीं हुआ बेटा तो यह भी चल बसे ठीक है फिर आते हमाले laudermere plot laudermere हमने क्या गिया था बेटा उसने ग्राब बनाया था atomic volume और atomic weight के बीच में ठीक है और इसने क्या पाया ऐसा ऐसा कुछ ग्राब आ रहा था तो एक question यहां से बहुत valid बनता है जो कि बहुत ज़्यादा least likely है लेकिन जो question बनता है वो भी यह है कि जो peaks थी laudermere curve में वो क्या थी बेटा वो alkali metals थे बेटा जो peaks थी बेटा है यह alkali metals थे आपके तो याद रखेंगे laudermere curve में peaks जो थी किस से थी alkali metals से हाँ अब देखो बेटा आप आया थोड़ा important चीज मेंडेलीव पहले ऐसे sensible scientists थे जिन्होंने कुछ sensible काम किया था समझे रहो मेंडेलीव ने क्या किया पहले तो उन्होंने एक framework रगए एक framework में elements को रखेंगे उस framework को उन्होंने क्या नाम चैया periodic table क्या रखा उन्होंने 9 columns रखे भेटा vertical 7 horizontal rows रखी 9 vertical columns 7 horizontal rows इनको vertical columns को क्या बोला गया group horizontal rows को क्या बोला गया period तिर उन्होंने बहुत ज्यादा intense study के बाद एक periodic law दिया, जिसको क्या बोलते हैं, बोलो, periodic law क्या था इनका, उन्होंने बताया कि जो element की chemicals and physical properties हैं, बेटा ये periodic function है किसका, atomic weight का, अगर आप atomic weight, increasing atomic weight में elements को रखते चले जाओगे, तो अपने आप repeat कर जाएंगे, अपने same element की तरह है, समझ रहो, जैसे देखो, समझाता हूँ मैं आपको, इन्होंने बोला कि elements को आप increasing order में रखते चले जाओ, इस periodic table में, ठीक है, जो आपको ये बना के बनी भी दिख रही है, इसमें आप increasing order में रखते चले जाओ, अपने आप elements repeat कर जाएंगे, समझ रहो, या ऐसा बोल दो कि अगर मैं physical and chemical properties जिसकी same है, उसको रखता चला जाओ, इस periodic table में, तो वो अपने आप increasing order of atomic weight में रख जाएंगे, किलियरली समझ रहो, कि अगर मैं physical and chemical properties elements की same कर दूँ, रखता चला जाओ, रखता चला जाओ, तो मुझे क्या trend मिलेगा, कि continuously atomic weight increase हो रहा है, ठीक है, लेकिन ये तो थी इनकी basic जो उन्हें पीरियोड के law दिया था, ठीक है, अब देखो, इनकी merits क्या थे बेटा, इन्होंने क्या किया, इन्होंने future elements को predate कर दिया, जहां उन्होंने जगह छोड़ी और उन्होंने बताया कि एक ऐसा element आगे चलके discover होगा, जो आज discover नहीं हुआ है, वो आगे चलके discover होग जिसकी जगह छोड़ के जा रहा हुआ है, जैसे एका boron, उन्होंने किसके लिए जगह छोड़ी थी, इसकेंडियम के लिए बेटा, उन्होंने बताया था कि boron जैसा एक और element discover होगा, जिसकी boron जैसी properties होगी, जो feature में discover होगा, जो की बाद में discover होगा, इसकेंडियम, उन्हो जोड़े जगह, एका silicon, जर्मेनियम, डिसकावर हुआ हुआ, एका manganese, technetium, डिसकावर हुआ, तो समझ रहा है, इन्होंने future को predict कर दिया था बेटा, कि ऐसे element और discover होगे, उन्हों के लिए जगह छोड़ देती, ठीक है, फिर उन्होंने कुछ doubtful atomic weight में correction किया, वो कौन कौन स थे, इंडिया best of Pakistan useless, ठीक है, इंडिया best of Pakistan useless, ठीक है, ये trick है इनके atomic masses इन्होंने क्या किये थे, correct किये थे, एक और trick है जो मुझे याद नहीं आ रही है, ये है, यू बहिमान इंसान, ठीक है, यू बहिमान इंसान और पिटोगे, ठीक है, तो जो लोतर मेर को भगाये गया था, उसके बाद मेंडिलीव है, तो उनोंने क्या बहिमान इंसान और पिटोगे, भाग जाओ, ठीक है, या आप इंडिया best of Pakistan useless, या या यू बहिमान इंसान और पिटोगे, ये याद कर लो, दोनों ही आपके क्या है, ऐसे element है, जिनका doubtful atomic mass था, उनको मेंडिलीव ने करेक्ट किया था, अब देखो, ये तो हो गए बेटा, ये दोनों merit, कि feature के element predate कर दिये, doubtful atomic masses को उनोंने correct कर दिया, कुछ demerits भी थे बेटा, इन्होंने periodic law क्या दिया था, कि elements को increasing order of atomic weight में arrange करो, ठीक है, लेकिन ये खुदी अपने law से भटक गए, इन्होंने क्या किया, जैसे मैंने बताया था, ये बोल लेते के properties जिसकी same है, उसको भी arrange करोगे तुम, तो अपने आप atomic weight वड़ता हुआ मिलेगा तुम्हें, लेकिन कहीं कहीं इन्हें देखा के, element तो properties की basis पे arrange कर दिये, लेकिन कहीं कहीं देखा के atomic mass घट रहा है बेटा, जैसे देखो बेटा, कौन कौन होता है वो पेर, argon and potassium, जैसे देखो बेटा यहाँ पे, मैंने mark कर रहा है, देखो, argon का 40 होता है, potassium का 39 होता है, ये तो भट रहा है, तो इनका lotto अभी fail हो गया, ठीक है, similarly, आमेर खान तेरी इच्छा, ये देखो बेटा है, tellurium and iodine, tellurium का ज ज़्यादा है, protractinium का कम है, 231, similarly, क्यों नहीं, कोवाल्ट and nickel, देखो, कोवाल्ट का ज़्यादा है, nickel का कम है, तो इनका जो law था बेटा, increasing order of atomic weight, वो खुदी फेल कर दिया है, ठीक है, properties की basis पे, इननोंने बोला के properties मैच कर रहे हैं, अब देखो, इसको याद कैसे करेंगे, anomalous pair, आपके कैसे याद रहेंगे, आमिर खान, ये दोनों की जगे इननों चेंज किया था, तेरी इच्छा थंडा पानी, क्यों नहीं, तो याद रखेंगे, आमिर खान, तेरी इच्छा थंडा पानी, क्यों नहीं, आमिर खान एक nature concern, एक्टर है, ठीक है, वो fridge fridge नहीं चलात तो उसकी इक्ष्य थंदा पानी पीने नहीं हो ती इसी लिए आमेर्खान तेरी इक्ष्य थंदा पानी क्यों नहीं यह सारे सारे कियां है पांअň उसपर है जहा जहान जहां मेंडिलीमिन अपना फुद का periodic law follow नहीं किया था, next demerit है इन्होंनों बोला कि atomic mass increase हो रहा है, वैसे वैसे element रखते चले जाओ, लेकिन what about isotopes, isotopes तो same element के अलग-अलग atomic masses होते हैं, तो isotopes को उन्होंने जगह नहीं दे पाई, isotopes में इनका logic था वो fail हो गया, तो यहां भी इन्होंने fail हो गया, और anomalous pair मे इन्होंने अपनी खुद की बाग को contradict कर दिया, तो यह थे इनके demerit, ठोके, merits पादा चल गए, कि feature element predict कर दिये, doubtful atom masses correct कर दिये, demerits क्या है बटा, anomalous pair, like इन्होंने खुद का periodic law, disqualify कर दिया, isotopes की जगह नहीं बता पाई, ठीक है, देखो बटा, ऐसी में, आपके जो देखो यह किया है, doberiner triad भी बने हुए है, यह देखो, यह doberiner triad बने हुए है, ओके, यह doberiner triad बने हुए है, ठीक है, और साथी साथ, जो मैंने ब्लू से मार्च किया है, circle, यह किया है, आपके anomalous pair, यह है आपके mandalip की periodic table, जिसमें 9-9 ने vertical column रखे थे, 7 horizontal rows रखे थी, vertical column को group बोला गया है, period, बिटाई इनोंने मतलब पहला logical काम कर दिया थे, इनोंने एक framework के दे दिया था, periodic table को, समझे रहे हैं, यहां से revolution आना चालू हो गया थे, इससे पहले तो सब कुछ भी करे जा रहे थे, ठीक है, यह पहला बन्दा था, जिसमें कुछ sensible काम किया था, अब देखो बिटा, जब इनोंने कुछ बता दिया, periodic law दे दिया के, physical and chemical properties are the periodic function of atomic mass of the element, ठीक है, यह था, मेंडलिप का, लेकिन, मोजले जो साइंटिक थे थे, यह x-rays के साथ काम कर रहे थे, अलग-अलग metal पे, अलग-अलग परकार की x-rays को, बॉमबार करा रहे थे, तो उन दिमाग भूमा, उन्होंने एक plot बनाया है, frequency versus z का, तो उन्होंने क्या देखा, कुछ ऐसा ऐसा आ रहा था, कहीं-कहीं spike आ जाता है, फिर सीदे चल दा था, फिर उन्होंने क्या किया है, इन्होंने क्या किया है, scientist है ना, कुछ ना कुछ दिमाग में चली दा होगा, उल्टा सीधा कुछ ना कुछ खुरा पाती है इन्होंने फोकस किया है बेटा कि अगर अंडर रूट ले लूँ बेटा मैं अगर फ्रिक्वेंसी का रूट ले लूँ बेटा फ्रिक्वेंसी का रूट ले लूँ और जैड ले लूँ तो बेटा सीधी लाइन आ रहे इस ट्रे डारेक् पीरियोडिक लोग, मौरन पीरियोडिक लोग क्या था था बटा? physical and chemical properties physical and chemical properties of elements are periodic function of their atomic number not weight ठीक है? जो weight मैंडली weight बोलके गए ते नहीं उन्होंनों बोला कि Atomic Number से ज्यादा Frequency किया है? बहुत ही एक reliable चीज है तो उन्होंनों बोला कि Frequency और Atomic Number के बीचे बीचे उन्हों डिरेक्ली प्रोपोर्शनल के जिसन से बारा तो उन्होंनों बोला कि Atomic Number ज्यादा fundamental quantity है Atomic Weight से तो उन्होंनों Modern Periodic Law दिया क्या दिया? फिजिकल एंड केमिकल प्रोपर्टीज ऑफ एलिमेंट्स आर पिरियोडिक फंक्शन ऑफ दियर Atomic Number नॉट Atomic Weight यह था Modern Periodic Law जो आज तक फॉलो हो रहा जिसके बेसेस में हमारी क्या बन गई? पूरी Periodic Table बेटा यह रही Periodic Table यह क्या है? Modern Periodic Table बेटा है मौजले के लोग पे बेड़िद ओके? Next अभी तो यह हमारी पूरी हिस्ट्री हो गई बहुत ज्यादा Important नहीं है बस जो बाते मैंने बता है उत्ती याद रख लेना अब आते हैं कुछ Important Point जो हमें याद रखने है पहला बेटा Second Period Element Lithium, Beryllium, Boron Sows Diagonal Relationship With Third Period Element Magnesium, Aluminium, Silicon Because of Ionic Potential बेटा जो आपके Lithium, Beryllium, Boron है यह Diagonal Relationship सो करते हैं Magnesium, Aluminium, Silicon के साथ किस बेटा क्यों हैं कि इनका सेम Ionic Potential है? Ionic Potential मैं आपको आगे डेटेल में बताऊंगा जब Ionization Potential पर पहुंचूंगा Third Period Element Except Inert Gas Are Called Typical Elements बेटा याद रखेंगे Third Period कौन सा? Sodium वाला Sodium Magnesium Except Inert Gas आपके कैसे हैं? Typical Elements Elements having Atomic Number More Than 92 Are Called Trans-Uranic Elements Uranium का 92 Atomic Number होता बेटा उसके आगे के सारे कैसे कला से? Trans-Uranic Elements These are Radioactive and RTVC Trans-Uranic Elements जितने भी आपके सारे कैसे हैं? Radioactive and Artificial है First Man-Made Element Technicium TC First Man-Made Lengthinoid Prometheum PM Most Electro Positive Element किस Group के है? First Group के Most Electro Negative Group कौन सा बेटा? Pूरी Period टेवर हैं? Seven थे यानि Seventeen Group with Maximum Gaseous Element ऐसा Group जिसमें सबसे ज़्यादा Gaseous Element है, बेटा Zero Group सारे के सारे Gaseous हैं Gaseous Element टोटल कौन कौन से हैं? Hydrogen, Nitrogen, Oxygen, Fluorine, Clorine, Helium, Neon, Argon, Krypton, Genon, Redound ठीक है? Liquid Element Liquid Element कौन कौन से हैं? आपके पूरे Periodic Table में? कुस तो आपको याद हैं हैं, बेटा Cesium, Bromine, Mercury Mercury का पारहा आता है ना, बेटा अभी हम लोग जो हमारी Physiology की क्लास हैं Last Year First Year में हम लोग पढ़ते थे BP Instrument तो हमें Manual BP Instrument लेने के लिए बोला गया था Digital नहीं लेना था तो Manual BP Instrument में क्या भरहा होता है? Mercury, ठीक है? तो Mercury Depression ना पारहा जाता है Manual BP Instrument में ठीक है? तो HG कैसा है? Liquid आपका तो Cesium, Franchium, Bromine, HG, Gallium, UUB UUB क्या है? आपका Only Liquid Non-Metal पूरे Non-Metals में सिर्फ Bromine आपका कैसा है? Liquid, ओके? Next आपका Second Period है Most Gaseous Element अगर Period में बात की जाए तो Second Period जो है बेटा उसमें सबसे ज़्यादा Gaseous Element है कौन-कौन से? Fluorine, Oxygen, Neon, Nitrogen ओके? ये तो बेटा हो गई आपकी बहुत बेसिक बात है एक चीज और है Representative Element बेटा Representative Elements बताओ Representative Elements क्या होते है आपको पता है? Comment down देख है? मैं बताता हूँ देखो Representative Elements क्या होते है? S and P Block Elements All S and all P Block Elements Except Inert Gas तेख है? क्या जाँ राकिंग? Except Inert Gas सारे S और P Block के Elements Except Inert Gas क्या होते है Representative Elements तो S प्लस P Block Equal to Representative Elements Except कौन से? Minus Inert Gas देखो यहां तक तो होगी आपकी पूरी पुरानी बात है अब आपका बहुत important topic सुरू होने जा रहा है बटा और मुझे लग रहा क्लास काफी जादा Serious Note पे चली गई तो कुछ मज़े करते हैं ठीक है? चलो कुछ सुनाता हूँ मैं आप लोग को आज मैंने याद किया है सब कुछ बताया जाए तो अच्छा रहेगा अब कुछ ना छिपाया जाए तो अच्छा रहेगा अरे अदाला सजी है तेरे महले में तो गिला नहीं गवा हमारे महले से भी बोला जाए तो अच्छा रहेगा ठीक है चलो सेरो साहरी बहुत होगे ठीक है क्या देख रहे हो कुछ चेन दिखाई देख रहा है क्या बेठा मैं एक्जाम देखे आगया है ठीक है टर्मनल्स ओके तो चलो अब एक बहुत इंपोर्टन तौपिक स्ट कैसे बनते हैं अगर आपको एक्ट्रों कॉंफिग्रेशन पता लिगों कोईडिनेशन कंपांड वो डी व्लोग वो आपको अगर एक्ट्रों कॉंफिग्रेशन नहीं आता है तो आप बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी फेस करने वाले इन और इसमें मैं आपको दो तीन आपके फिंगरेशन पाजागा ठीक है सबसे पहली बात है इलेक्ट्रों कॉंफिग्रेशन में एक्जिस्टेंस हैं नौन एक्जिस्टेंस और सबसेल करती है कि नहीं करती पहले सबसे पहले हमें यह पता हुने चाहिए कि आपका 1F हुआ 2D हुआ 3F हुआ क्यों नहीं करते देखें किसी भी सबसेल को एक्जिफ्ट करने के लिए उसकी L की वेल्यू एन से जादा होती अब सरी एल और एन क्या होता है एल और एन क्या होता बताओ देखो आप हैट्र में रिट्रक्चन पढ़ोगे एन होता है आपका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर जो आपकी सेल की सराफ सरी गहांती जिसके लिए इसकी वेल्यू लेकर होती है जीरोслू की वेल्यू होती है सबसेल की आपकास्षी today आप देखो किसी ud सबसेल को एगजिस्ट करने के उसकी LE की वेल्व यानी H heartbeat quantum number depressed m सबस्केशा देखनेके न से कम होनी चाहिए यानी देखो example देखें समझ में आएगा अगर मैं बाग करूं 2D की बेटा 2D की नहीं तो डी के लिए अगर एन की वैल्यू देखें किसके होगी यह हमार एन हो गया एन इक्वल टू टू डी के लिए एल की वैल्यू कितनी होगी बेटा देखो यह लिखिए टू तो एन और एल बराबर हो गए तो टू डी एक्जिस्ट नहीं करेगा ठीक है 3D देखते हैं जरा 3D एक्जिस्ट करेगा कि नि करेगा एन की वैल्यू 3D के लिए कितनी होगी 3 और 3D के लिए एल की वैल्यू कितनी होगी 2 होगी जाई होती है तो एन की वैल्यू एल से बड़ी होगी यानि 3D एक्जिस्ट करेगा ओके और एक्जाम्पल लेते हैं जरा अगर मैं बात करूं 2F क करता है कि नहीं करता है अब देखो 4F की बात करते हैं 4F में देखो n कि इतनी हो जाएगी 4L की वेल्यू एक्जिस्ट करता है और हम लोग जानते हैं 4F एक्जिस्ट करता है 5F भी एक्जिस्ट करेगा ठीक है तो किलियर ली बात समझ आ गए जैसे 1P की एक और एक्जाम्पल लेते हैं 1P का 1P 1 में P एक्जिस्ट क्यों नहीं करता है इसके लिए n की वेल्यू कितनी होगी वेटा 1 और P के लिए l की वेल्य कितनी होती है 1 N और N बराबर नहीं हो सकते है इसलिए 1P एक्जिस्ट नहीं करता है 2P देखो जरा 2P देखो किसीफी ऐ्लू किस्टने था कि आ्यश्यते है कि यह आवी नतो है तो इसलिए हम लोगोग जानते हैं वन पे एकowd आठ ₲ नहीं करता एंक सबका लोगिक ए तो किसी भी सबसेल को एक्जिफ्ट करने के लिए उसकी N की वैल्यू एल से कम होनी जी है, अब देखो, कौन-कौन से सबसेल आपकी कौन-कौन सी सेल में होते हैं, यह देखें सब, सबसे पहले, जैसे, फर्स्ट में आपका 1S अकेला होता है, 2 में 2S, 2P होता है, 3 में 3S, 3P, 3 4D, 4F, 5S, 5P, 5D, 5F, 5G भी होता है, ठीक है, G सबसेल भी होता है, जो कि अभी elements का में उसके अंदर electron बरना, टार नहीं होता है, ठीक है, electron बरना टार, H भी होता है, 6S, 6P, 6D, 6S, 6G, 6H, 6G, 6H, इस सारे सारे कहें, सबसेल हैं, जो किसी सेल के अंदर exist करते हैं, अब electron फिल हो थर्ड सेल में 3D फिल नहीं होता, क्यों नहीं होता, N प्लस L रूल के वे तो मैं आगे बताऊंगा, ठीक है, अब देखो, electron filling sequence, ये क्या है, ये बिटा बहुत इंपोर्टेंट, किसी ही element का लगए, अगर electronic configuration लिखना है, तो उसके लिए प्रोटोकॉल होता है, कौन सा सबसेल आपको कब introduce करना है, और उसमें electron's link कब start होगी, ठीक है, तो देखो, ये define कैसे होता, ये define होता है, आपका N प्लस L रूल से, N प्लस L रूल क्या है, N प्लस L रूल बताता है, कि किसी भी जिस सबसेल की value, N प्लस L की value कम होगी, उसमें electron पहले बारेगे, ठीक है, तो N प्लस L क value कम electron पहले बारेगे, उसी के according पूरा आजाए, और इसका detail explanation आपको atomic structure chapter में दिया जाएगा, ओके पहले हम लोग हर सेल के लिए, कौन सी कौन सी cells आएंगी, सब cells आएंगी, उसमें क्या order होगा, ठीक हो लेखेंगे, ये order है आपका, अगर मैं लिखूं फर्स्ट सेल के लिए, तो 1s, 1p होता है क्या, नहीं होता है, 1d होता है क्या, नहीं होता है, 1f होता है क्या, ठीक है, अगर सेकंड की बात करो, 2s, 2p, 2d होता है क्या, नहीं, 2f होता है क्या, नहीं, तो 2s, 2p, 3rd के लिए, 3S 3-3 F 3-2 Sorry ये गलात होगे थोड़ा का 3-2 F 3-1 D 3P ये कितना होगे 2D क्या 2D एक्जेस्ट करता है नहीं करता है 3rd cell में 2D है 3rd cell में D होगा ही नहीं ये 3rd sub cell 3rd period में आपका D होगा है क्या ये 1F एक्जेस्ट करता है ये भी नहीं करता 3rd period में आपका F भी नहीं होगा कितना होगा 3F 3P 4 तो में बात करो 4S 4-2 F sequence वही रखना है 4-1 D 4P तो ये कितना होगे आपका ये होगा 3D 3D एक्जेस्ट करता है बिलकुल करता है ये कितना होगे 2F 2F एक्जेस्ट करता है नहीं करता तो 4th P Z नहीं आपका F नहीं होगा अब आगे बड़ो अगर 5th की बात करूँ मैं तो 5S 5-2 3F 5-1 4D 5P 3F एक्जेस्ट करता है नहीं करता है एक्जेस्टेंस नोन एक्जेस्टेंस नों बताया है अगर 6 की बात करूँ 6th period की 6S 6-2 4F 4F एक्जेस्ट करता है 6-1D 5D 6P यह order है बेटा धेम रखना है 7th period की अगर बात करूँ तो 7S 7-2 5F 5F इह होता है 7-1 680 680 होता 7P यह आपका order आगे 7th period तक के electron से link का ठीक है कौन से electron कब कौन से sub-cell में भरा जाएगा अब देखो अगर मैं इसको conclude करूँ इस पूरी टेवल को बेटा तो क्या होगा देखो ज़रा इसको excited कर देते हैं resize कर गे अगर मैं अब diet टूरा जितना भी यह लिखा इसका अगर वो लेखो कोर लेखो तो क्या होगा देखो सबसे पहले 1S 2S 2P 3S 3P 4S 3D 4P 5S 4D 5P 6S 4F 5D 6P 7S 5F 6D 7P देख लिया यह है electron sling का order बेटा जो अभी मैंने यह cells सब cells काटे हैं रहे यह exist नहीं करते उसके basis पे पूरा order आया कि कौन सा electron आपका कौन सी sub cell में कब भरा जाएगा किसके बाद भरा जाएगा तो यह कैसा जाने वाला बेटा 1S 2S 2P 3S 3P 4S 3D 4P 5S 4D 5P 6S 4F 5D 6P 7S 5S 6D 7P यह है आपका order electron filling का अब यही order हम हरे element के electronic configuration लिखते वक्त यूज करेंगे ओके देखो अब बेफोर देखो पेटा किसी भी element के electronic configuration लिखने से पहले में कुछ basic बात है पता हूं जी क्लिए टेल बारे में के कौन सा ग्रूप हहाँ पे है ठीक है 18 लेड़ पता हुआ कैसे पार क्रोड़ करेंगे D10 आपका 12th group में आता है, okay, D10 आपका 12th group में क्यों आ रहा है, क्योंकि उससे पहने आपके 2S के group आ चुछे हैं, 13 आपका ये है, 14, P2, 15, P3, 16, P4, 17, P5, और P6 जो आपका 18 group आता है, okay, और एक चीज और देखो यहां पे विटा, जो ये देखो, Lentinum और Actinium देख रहे है, Lentinum क के नीचे पूरी Lentinoid series यानी 4F है, और Actinium के नीचे पूरी 5F series है, ठीक है, Actinoids, तो हमें, अगर F के बारे कुछ बता रहा हो, तो F का हमेज़ा, हमेज़ा हर F, F block के हर element का group number क्या हुआ, 3rd, ये बात किलियर दमाओं के बैठा लो गटा, कि F के हर element का group 3rd होने बाला क्योंकि, सारे F, F, C line में हैं, ओके, 3rd group में, फाइन, अब देखो, अगर एक्जाम्पल ने, हम लोग electronic configuration लिखने के लिए, 44 electronic configuration लिखो देख बाला, 1F2, 2F2, 2P6, 3F2, 3P6, 4F2, 3D10, 4P6, ठीक है, 5F2, 4D, 10, 5P6, ज्यादा होगे बैठा लेक्ट माँ भी दीख लेते हैं, लोग compare कर लेते हैं, अब देखो, जोड़ना चालू करो ज़रा, 224, 6, 10, 12, 18, 20, 30, 36, 38, यहां तक 38 होगा है, बच्चे कितने अभी, 6, इसके आगे क्या बंदम है, 4D, 4D में कितने डाल दो, 6, किलियर है, किसी हो ऐसा तो नहीं लग रहा, P में जाइन एलेक्टर, नहीं है, उससे पहले 4D भरनी है, तो 4D, 6, अब देखो ज़रा, यहां से आपको अगर electronic configuration लेगा, यहां से आप गुरो, period, सब कुद बता सकते बटा, देखो, जो आपका, यह है बटा, यह क्या होता, N, और N ही क्या maximum जो N की value क्या है इस में, maximum N की value कितनी है, 5, यानी N equal to 5, 5th period का element है, ठीक है, और last electron कहां फिल हो रहा है, D में, अगर D में last electron जा रहा है, तो कौन से block का element है, D block element बटा, D block element है, ओके, यह D block element है, 5th period का element है, अब group कैसे पता चलेगा, group कैसे बस, D6 किसका है, बता हो ज़रा, 2 तो आप S में आ गए, और D6, यानी 8th group का element है, इसका group number क्या हो जाएगा, बता, group number इसका हो जाएगा, 8, clear है, क्या हम period table से verify करके देखें, इसको क्या सही आया है, और answer, ज़रा देखते है, यह रही period table, कौन सा element था, 44, यह रहा बता, 44, यह है आपका 44, चेक करो ज़रा, क्या D8, 8th group में आ रहा है, period इसका कौन सा है, 5th period का element है, 8th group में आ रहा है, D block का है, यह क्या है, D block, clear है, सब clear हो गया, D block का element है, period 5th, group number क्या है, 8, अब यह और example करेंगे, और clear हो जाएगा, बता, ठीक है, अब देखो 87 अकर हम लोग, electronic number इसका, atomic number अकर 87 का example है, कितना हो जाएगा, देखो, लिखते हैं, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, ओके, 5s2, 4d10, 5p6, वही पूरा order follow कर रहा है, अगर f exist नहीं करना है, तो इसलिए f लिख नहीं रहे हैं, ठीक है, मैं बता चुक्छा हूँ, 5p6, अब क्या आएगा, 6s2, 4f14, क्या है, 4f14, 5d10, और 6p6, ठीक है, यह पूरा order follow किया है, 7s2, अब देखो तरह, electron count कर लेते हैं, 2, 4, 6, 10, 12, 18, 20, 30, 36, 38, 48, 54, 56, यह कितना हो गया, 70, 80, 86, यहां क्या आएगा, 7s1, तो last electron किस में गया, बता हो जारा, s में गया, इसका block कौन सा हो जाएगा, इसका block का element हो गया, period इसका क्या हो जाएगा, maximum number क्या है, आपके electronic configuration में, यह, तो period इसका कितना हो जाएगा, 7, group कौन सा हो बताओ जरा, s1 किसका element है, बताओ, बताओ, s1, first group का element है, s1 क्या है आपका, first group, तो जरा, verify करके देखें, क्या period table से, देखो, 87 number कहा है हमारा, यह रहा 87 गटा, francinium, sorry francium, 87, किस में है, first group में है, s block में है, ठीक है, period कौन सा है, 7th, तो हमने क्या नकाला था, period number 7, s block, group number 1, okay, clear है, electronic configuration आपने लिख लिया किसी element का, तो सब बता देगा, आपको कहां पे exist करता है, okay, अब देखो, air block special, air block के लिए कुछ चीज़े थोड़ी सी logic लगाने की बात है, देखो जरा, जरा period table से देखो, अगर आपको air block element देखना है, देखो जरा, air block lengthinum के अंदर है, किसके अंदर है, lengthinum के अंदर, मतलब अगर आपको cdm पे पहुंचना है, तो पहले lengthinum पे पहुंचना पढ़ेगा, similarly आपको thorium पे पहुंचना पहुंचना पढ़ेगा, यानि इसका मतलब क्या है, d1 होना जरूरी है, यह दो पहले पहले भरेगा, then f भरना चालू होगा, तो lengthinum के पहले आओ, then cdm पे पहुंचना पहुंचना तो f-lock अगर कोई element होने वाला है, तो उसमें d1 भरना है, पहले ठीक है, क्या वहनना है, d1, और इनका group और सहरों रहने वाला है, हमेशा, third group के element, ठीक है, क्योंकि lengthinum के अंदर सारे lengthinoid है, actinium के अंदर सारे actinoid है और lengthinum and actinium दोनों आपके 3rd group के member हैं तो ये बात है तो आपके e-block space, आप देखो तरह e-block का configuration लिखते हैं यासे 95 electron ने configuration लिए example के लिए तो कैसे लिखेंगे? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 आपको प्रेक्टिस हो जाए कि कौन सा सबसेल आपको कभ लिखना है अभी मैं आपको inert gas के terms में बतातु को तो बहुत easy हो जागा just within second आप length on the concentration लिखने लाग होगे 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d, 10, 4p6, 5s2, 4d, 10, 5p6 6s2, 4f, 14, 5d, 10, और 6p, 6, 7s2, 5f, 14 5f में अगर electron भरने आ रहे हैं विजे को देखते हैं कितने हो रहे है electron फिर डिसाइड करेंगे 5f कैसा जाने वाला ठीक है गिनो जरब 2, 2, 4, 6, 10, 12, 18, 20, 30, 36, 38, 48, 54, 56, 70, 80, 86, 88 यहां तक कितने होगे बटा 88 electron होगे अब कितने बचे हैं 7 और बनने है 95 के लिए 7 और बनने है तो 5f है यहां 6d है तो देखो f में जाने के लिए पहले हमें एक d में electron डालना पड़ता है तो यहां पर d में एक डाल देंगे खिए अब कितने बचे 6 तो 6f लास्ट electron हमारा f में गया है यानि यह f block element है और maximum period कौन से चला है maximum cell कौन से भरी जा रही है 7th तो इसका 7th कितना हो जाएगा period हो जाएगा बटा 7th period का element है f block हो जाएगा ठीक है f block हो गया 7th period हो गया और group number क्या हो जाएगा जब f block का element है तो group numbers का तो fix है ना बटा third group okay इसका group number fix है अगर f block का element है तो group number इसका fix है third तो जड़र चेक करेंगे क्या तो चेक करें 95 number के electron कहा है यह अमेरिकियम बटा क्या यह अमेरिकियम इसमें आ रहा ना 7th period का element है कि लिए अलग से ध्यान रखना है उसका group हमेंजा third रहेगा फिक्स है पहले सही third group के अंदर आता है अब देखो जड़र 64 example लेते हैं 64 कैसे लेखेंगे 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4s के बाद 3d आता है आता है 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p6, 6s2, 4f, 4f, आप 4f में दो भरेंगे लग्टाओं कितने आएंगे ठीक है गिन लेते हैं कितने हमने भर दिये हैं 2, 4, 6, 10, 12, 18, 20, 30, 36, 38, 48, 54, 56 यहां तर 56 होगा बेटा, इतने होगा 56, अब इसमें 14 भरेंगे, कितने होजाएं, 70 मतलब 64 से निकल जाएगा मतलब f में ही कही न कहीं रह जाएगा यह electron, ठीक है अब देखो f के बाद क्या आता है आपका 5d, 5d में 1 डालो, क्योंकि electron आपका last f block में जाने वाला है अब डालना पड़ेगा, तो 5d, 1 अब डालो कितने बचे 57 और यह 7 यह हो जाएगा आपका 64 का electronic configuration अब देखो यहां पे मैं बेटा आपको एक factual चीजी बतालता हूं जो आपके f block के हैं और d block के कुछ lower element है, इनका electronic configuration energy के साब से बहुत vary करता है अब ही मैं जस्त आपको यह बता रहा हूं कि उसका period कैसे बता होगे, उसका group कैसे बता होगे, आप उसका block कैसे बता होगे, ठीक है जो इनके actual lower f block or d block element जो हैं आपके higher atomic mass के, higher atomic number के इनके बहुत vary करते हैं और जिसका याद रखना है वो अभी मैं आपको detail में जब एक एक group number पे जाएंगे electron configuration ली तो वहाँ पे मैं आपको बता लूग किसका किसका सही से याद रखना है, ठीक है अब, period कौन सा होगा बता हो, जिर्ण maximum number के है 6, तो period के हो जाएगा इसका, 6th period, ठीक है clear है, 6th period का element 64 number का, f block का है, 3rd group में है, okay एक और example लेते है, 101, 101 का जड़ा आप लोग लिखके देखो, क्या खुश से लिख पा रहे हो, वो pattern follow कर पा रहे हो, जो मैंने आपको rule बताया था, ns, n-2f, n-1d, n-p, भरने वाला, ठीक है, n-plus, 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 जो जो आया था, करके देखे, video pause करके, ठीक है, फिर मैं करूं आप चलिए करते हैं, 10, 6p, 6, 7f2, 7f2, 5f, और 6d, अब देखो, यहीं कहीं पे electron इसकी complete हो रहे है, गिन लोग कितने हो गए, 2, 4, 10, 12, 18, 20, 30, 36, 38, 48, 54, 56, 70, 80, 86, 88, यहां तर कितने हो गए, यहां तर 88 हो गए, अब कितने बचे हैं, बताओ, 13f, बचे हैं, कितने बचे हैं, 13, तो कितना हो जाएगा, यहां पे d1 में डाल दो, यहां कितने आजाएंगे, 12, clear है, 5f, 12, देखो, इसका, जो 101 element है, इसका जरूरी नहीं कि यह, actually, f12 हो, ठीक है, यह बहुत accession vary करते हैं, आगे मैं बतातूँगा, कौन सा आपको याद रखना, ठीक है, लेकिन यहां से हमें सारी details मिल जाएंगे, जो हमारे questions के लिए जरूरी है, कि group कौन सा है, period कौन सा है, ठीक है, अब देखो, हाई-f number क्या चलना है, 7f, तो period इसका कितना हो जाएगा, heart group का element होगा, okay, clear है, यह तो होगा, detail में लिखना, अब next देखें, हमें, electronic configuration, electronic configuration in terms of inert gas, छोटा कैसे करते हैं, inert gas के terms में लिखना है, ना, देखो, सारी-सारी inert gas के आपको item number बिल्कुल वाई-hurt रिला नोंजी, inert gas कौन सा है, आपकी, है, ना, अगर, कर, 0 run पर, है ना, अगर, कर, 0 run पर, ठीक है, ओके, है ना, अगर, कर, 0 run पर, ठीक है, तो देखो, इसका कितना हो जाए, 2, 10, 18, 36, 54, 86, यह है, सारे-सारी आपके electronic configuration या, atomic number बोलो, अगर, atomic number क्या है, इनके, inert gas के, सारे-सारी आपको क्या है, atomic number या, आपको बाई-hurt रिला नोंजी, ठीक है, अगर, आपको electronic configuration लिखना है, inert gas के terms में, यहाँ आप क्या करेंगे, डायर्ट इसका electronic configuration जो fixed configuration लों, फिल कर देंगे, इसके period भी याद रख लो बेटा, यह helium किसकी है, first period element है बेटा, neon second period है, third period, यह है आपकी fourth period की, क्रिप्टोन, okay, xenon fifth, redon sixth, ठीक है, याद रखेंगे, देखो बड़ा, जब periodic table आप लोग पढ़ रहे हैं, एक period table की photo भी आपने सामने लगा के रखो, यह चीज़ा आपको बहुत help करेंगे, यह period वगर आईए, बहुत आपके मतलब, daily routine में आजाएंगे, कौन सा period क्या है, ठीक है, अब देखो, अगर 64 की बात करो, 64 से जफ्ट पहले, कौन सी इनाटिक है, xenon, ठीक है, xenon, और xenon कौन से period की कह से बेटा, बताओ ज़रा, 5th period की, यानि, यहां तक 5th period पूरा फिल होगा, बेटा, क्या होगा, 5th period पूरा फिल होगा, अब next क्या होगा, 6 से चाली होगा, 6F2, 4F, 5D, 6P, ok, electron बढ़ने, यहां तक कितना होगा, 54, ok, अब, कितने बचें, बेटा, only 10 electron left है, अगर 10 electron left है, F में तो 14 आते हैं, यानि, F आपका इनी complete रहने वाले, यानि, F का ही element, तक क्या लेखेंगे, D1, F9, ok, clear है, F9 है, sorry, आपका S में तो 2 पहली बढ़ चुका है, गल्ती होगा, S में 2 बढ़ चुका है, बचा है, तो यह, 54 प्लस 2, 56, बचे कितने, 8 electron, 8 electron बचे यानि, आपका F में जाएगा, तो D1 में डाल दो, बागी आपके F में डाल दो, ठीक है, ok, कर लेए, कोई doubt तो नहीं है, कोई doubt तो नहीं है, ठीक है, देखो, एक और example लेते हैं, जरा, इनाट अगेस से करने का, देखो, अगर इनाट अगेस से में, महलो, 50, 50 गास पार मुझे लोग, कोई और करते हैं, 38 का करना चाहता हूँ मैं, 38 का electronic configuration लिखना है, 38 से जश्ट पहले कौन सी इनाट अगेस आप यह होता हुदा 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 हुदा, क्रिप्टाउन, क्यार, इसका electronic, atomic number कितना होता हुदा, 36, और period कौन सा होता है, 4, तो क्रिप्टाउन लिखो जारा है, 4th period complete है आपका, ओके, यहाँ पे 5S, लिखो, कितना, 36, दो बचे, 5S2, यह होगा आपका, 38 atomic number के element का electronic configuration, क्रिप्टाउन का electronic configuration कैसा है, 4th period तक पूरा बढ़ दो बेटा, 4S2, 4P, 4S2, 3D, 10, 4P, 6, यहाँ बला, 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 जितना सारे के सारे fulfilled है, प्लस, 5S2, यह होगा आपका, 38 number के element का electronic configuration, एक और, एक और प्रेक्टिस करें, देखो, अगर मैं ले लू मान लो, 80, 75 ले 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 तो मेटा, ठीक है, 75, अब जड़ा बताओ, इससे पहले, 75, तो सबसे पहले 54 लेख लो, ठीक है, और यह कौन से 54 नंबर की, जो जीनोन है बेटा, यह कौन से period में आती है बेटा, बताओ जड़ा, जीनोन आपकी फिप्ट पीरेड में आती है, फिप्ट पीरेड आपका complete है, ओके, अब इसके बाद क्या लेकिन, इसके बाद आगे का लेकिन, 6F2, 4F14, 5D, 6P, ठीक है, कितना हो गया, यह 54 है, यह टू आट जो लो, 56, 10, 70, यहां तक आपका कितना हो गया बेटा है, कितने एलेक्टरोन हो गया, 70 एलेक्टरोन हो गया, कितने बचे, पांच बचे न, यहां पे पांच भर दो, ठीक है, कर लेंगे, यह D5 यानी, अब बत बता दो, सब कुस तो डिफाइन हो गया न, इसका पीरेड कौन सा है, इसका पीरेड काउन सा है, इसका पीरेड का इलिमेंट है, बलोग काउन सा है, D-Block, और 5D यानी, 7th ग्रोग, 5D यानी, B5 यानी, 7th ग्रोग, पी आपकी नहीं बारी खाली रह जागी, ओके, तो इलेक् अब इलेक्ट्रोणिक कॉंफिरेशन, आप इलेक्ट्रोणिक कॉंफिरेशन आपको लिखना तो आगया होगा, नॉर्मल टंस में, मैंने आपको existence and non-existence सब समझा दिया, नॉर्मल टंस में, lengthy method से भी, वह भी बहुत time taking नहीं है, अगर आप उसमें भी practice बहुत strong कर देना, बहुत जिल जिल लिखेंगे, ठीक है, फिर बता जी आपको इनाट्रोणिक के टंस में लिखना, मतलब एक लाइन के अंदर आप electronic configuration लि पीरिड में कितने element होता है, जंगली तीचर आपके formula याद करवारे देकर, n की value even है, तो यह याद कर लो, n की value order याद कर लो, मैं बोलूँ आपको यह सब याद करने की जोद नहीं है, सीधा सीधा आपके period टेवें जिसने period है, सब के element याद कर लो, 2, 8, 8, 18, 18, 32, 32, ठीक है, पहले में आते हैं 2, दूसरे में आते हैं 8, तीसरे में आते हैं 8, 14 में 18, 15 में 18, 6 में 32, 7 में 32, यह number of element है ना corresponding period ठीक है, 2, 8, 8, 18, 18, 32, 32, ठीक है, यह formula याद करने की जिरूद नहीं है, बिलुकुल भी, आपको बस general trend याद है, 2, 8, 8, 18, 18, 32, 32, ठीक है, number of element है ना period, general electronic configuration of S block, Ns1 से 2 तक, general electronic configuration of P block, Ns2, Np1 से 6 तक, ठीक है, acception helium, अभी general electronic configuration क्या है, यह सब बता रहा हूँ, ठीक है, अब देखो, अगर S block का आपको general electronic configuration लिखना है, तो कैसे लिखने हैं बता है, कोई S block का element है, उसका last electron जो है, कहां आता है, S में आता है, S Ns, Ns, यानि S1 या 2, ठीक है, alkaline earth metal है, alkali metal, तो Ns1 या 2, यह आपका S block का element है, बता क्या है, S block का element, S block के लिए जंदर electronic configuration कितना है, Ns1 या 2, उसके पहले जो भी होगा, सब कुछ फिल्ड होगा, ठीक है, तो जरा अगर मैंनकी electronic configuration लिखूं तो कैसे लिखा जाएगा, देखो, यह कहा है, 1s1, 2s1, 3s1, 4s1, 5s1, 6s1, 7s1, अब देखो, यह जंदर electronic configuration है, इससे पहले जितना है, सारक सारा बहरा हो, जैसे 7s1 है, तो 6p6 तक सारा बहरा होगा, ठीक है, ऐसे अगर मैं इनकी liage लिखूं, तो second period में ना बहरी लिए, तो 2s2, 3s2, 4s2, 5s2, 6s2, 7s2, ठीक है, यह कहाएंगे, जंदल electronic configuration बटा, electronic configuration ठीक है, जंदली, जो S block के element है वो, यह वाला सबसे लाग्ट में electronic configuration प्रिजेंट करेंगे, ओके, P block के element के लिए, जंदल electronic configuration क्या है, Ns, Ns आपका भरा होगा बच्छे, Ns2, completely बढ़ा होगा, N-1D, जो है आपका, completely बढ़ा होगा, अगर F एक्जेस करता वो भी बढ़ा होगा, D एक्जेस करता वो भी बढ़ा होगा, अब P पे आएंगे बटा, Np, ठीक है, Np, 1 से लेके 6 तक, पे में 1 से लेके 6 तक, अगर रहे हैं, तो आपका P बढ़ा का जंदल electronic configuration बढ़ा होगा, ठीक है, तो जंदली इसको कैसा लिखा मिलता आपको बढ़ा होगा, बढ़ा होगा, यानि P1 वाला है, तो क्या लिखेंगे, 2S2, 2P1, इसके लिए बटा, ठीक है, carbon के लिए कितना लिखेंगे, 2P2, ओके, ये रा carbon का, ये वाला, ठीक है, aluminum के लिए कितना लिखेंगे, 3S2, 3P1, silicon के लिए 3P2, gallium के लिए 4S2, 4P1, 4P2, germanium के लिए, 5S2, 5P1, indium के लिए, 5P2, tin के लिए, 6F2, 6P1, किसके लिए होगा, ठैलियम के लिए, 6P2, lead के लिए, 7F2, 7P1, nihonium के लिए, 7P2, fluorobium के लिए, ठीक है, तो ये होगा, आपके P-block के, इनके बीचे होगा, जो corresponding आप, D और F, exist करते हैं, तो completely filled होगे, ठीक है, जैसे यहाँ पे, अगर इसमें, देख लूँ में, फिप्ट में, तो फिप्ट में, 4D जो होगा, आपका 10 होगा, इसमें, 4F आपका 14 होगा, 5D 10, completely filled होगे, ठीक है, जहाँ जो adjust कर रहा होगा, अगर पीच करत्पॉंदिन सब्सेल, वो filled होगा, अब देखो, यह कौन सा है, 15 तो गुरूब, यह क्या है, 16 तो गुरूब, ठीक है, 15 में क्या होगा, 5P, sorry, P3, ओके, तो कैसे लिखेंगे, 2S2, 2P, 3 nitrogen के लिए, 2P, 4 oxygen के लिए, ठीक है, 3S2, 3P, 3 phosphorus के लिए, 3P, 4 sulfur के लिए, 4F2, 4P, 3, ठीक है, वीच में अगर डालना चाहो, तो 3D complete होगा, ठीक है, जैसे यह example ले ले लेता हूँ, 3D 10, 4P, 3, ओके, 4P, 4, तो similarly सब के लिए लिए लिख लेंगे आप लोग, जैसे F के लिए भी लिखते दिखा लेता हूँ, इसमें देव क्या लिखेंगे हम लोग, 6F2, 4F, 14, 5D, 10, 6P, 3, 6P, 4, ये इनका जनरल लेक्टाने configuration हुआ, ओके, तो कर लेंगे, similarly इनके लिए भी कोई जैलाग, इनके लिए लिए लिखके देख लेंगे, 4F2, 3D, 10, 4P, 5, ब्रोमीन के लिए, 4P, 6, क्रेप्टान के लिए, ठीक है, कर लेंगे, इसके लिए भी लिखके देख लो, बेटा, 6F2, 4F, 14, ठीक है, 5D, 10, 6P, 5, एस्टेटाइन के लिए, 6P, 6, रिडाउन के लिए, ठीक है, ये हुआ है, आपके सारे-सारे P-Block का जनरल लेक्टाने configuration, S-Block का, अब D-Block का, 1 by 1, 3D series, 4D series, 5D series, इस सारे देखेंगे, ओके, सबसे पहले, जनरल लेक्टाने configuration, D-Block क्या होता है, देखो जरा, N-S, 0 से 2 तक, N-1D, 1 से लेके 10 तक, अब देखो, 0 से 2 तक क्यों होता है, आप बोलोगे, देखो, S में 0 कैसे होता, अब D में है, एक exception है, उसके लिए है, ठीक है, palladium का, ओके, जनरल लेक्टाने configuration क्या होता है, देखो, जनरली teachers के लिखवा जेते हैं, थोड़ा गलत लिखवा जेते हैं, Ns, teacher के लिखवा जेते हैं, Ns, 1 से 2, N-1D, 1 से लेके 10, ये बेटा गलत है, जनरली teachers और जनरली local writers की books में ये वाला लिखा मिल जाएगा, लेकिन ये बेटा गलत है, ये नहीं होता है, क्योंकि एक exception आपका बेटा पैली डिम जिसमें S0 हो जाता है, ठीक है, तो याद रखेंगे, 3D series में देखो बेटा, आप atomic structure में एक rule पढ़ेंगे, एक law पढ़ेंगे, पार्शली फिल्ड से ज्यादा stability किसकी होती है, completely field की और half field की, half field यानि, F भी हो, D भी हो, half field और half field और partially field, sorry, half field और completely field और more stable than partially field orbitals, जिसके वहें से कुछ changes आते हैं, minor changes आपका electron जम कर जाता है, D में, तो वो कहां कहां आते हैं, Scandium D1, Titanium D2, Vanadium D3, फिर आया आपका chromium बेटा, जो कि आपका partially field होता है, जिसको हम लोग, half field और convert कर सकते हैं, तो इसमें क्या हुआ है, जो 4S2 था आपका, इसका electron एक इसमें जम कर गया, D में, तो 4S1, D5, यह आपका क्या है, थोड़ा सा exceptional point है, ठीक है, यह आपका exceptional point है, यह वाला electronic configuration नहीं होता है, 4S1, D5 होता है, ठीक है, मैंगनीज 4S2, D5, D6, D7, D8, जब D9 आएगा, तो फिर से एक S का electron जम कर जाएगे, D में, उसको D10, यह आपकी completely field है, D10, यह आपका unstable configuration था, यह नहीं होगा, यह वाला होगा, ओके, और जिंक आपका D10, यह तो वह आपकी 3D series की वात, 3D series में चाहिए याद का नहीं होता है, 3D 4 नहीं होता है, पूली series में, 3D 9 नहीं होता है, D5 आपका दो बार repeat करता है, जैसे chromium का भी D5 होता है, manganese का भी D5 होता है, D10 आपका दो बार repeat करता है, copper का भी D10 होता है, जिंक का भी D10 होता है, ठीक है, तो याद रखेंगे, D4 नहीं होता है, D9 नहीं होता है, D5 दो बार तो बाहना किया होता है एक ती सा भातबने से ही याजी आपका नियोव्यमिम से घmost यह वी अफ्ण हम यह साथ नहीं करना किया याद नहीं करना DH temp video vs तो देखो यहां पैलेडियम ने क्या किया दोनों के दोनों S के लेक्टर अठाकर D में डाल दीए S 0 कर दिया अधा तब ही आया था Ns 0 से 2 , N-1 , D 1 से लेकर 10 तक यह था आपका जंदल electronic configuration है यह जो जो जीरो की बाद चली न यह पर यह पर आपको पर यह रहा है । नहीं के लुकत श्टान के और जो पॉटे चैन के इस फचास बात है इसमें इस जो आप लोग एक चीजा रहा है जो डीटेन तीन और रेपीट कराएं बैटा इक तो पैलेडियूं के साथ ड्यों और देक्टर को जा कि पुरी जाता है और देन आपrifat न यह को दो Ne隨 बस इत्वी सी बात है और आपको पैलेडियम के अलेक्रोन इक कॉंसेश्टन याद रटना है ये तो आपको वही है कि दी नायन हो था देखो ये दी नायन हो रहा था दी आइन को डी टायन को था इस का अलेक्रोन आपका डी में जंप कर गया नेस्टत आपकी 5G series 5G series में बस आपको platinum करते हैं दिखो अब इतर में आपको बताते हुँ D9 करता है D9 करते है, S का लेक्ट्रा NDE में आ जाता है D10 कर देता है platinum बैटे है, D9 में एक्जिस्ट करता है, ठीक है? platinum किसमें एक्जिस्ट करता है? D9 में यह भी एक्सेप्टन का बाब है यह आरन को बाड निकल निकल की जो बैटा पूरा ग्रोप है ना यह पूरी पीडोटिव टेबल में ऐसा ग्रोप है जिसके हर एक एलिमेंट का जनरल लेक्टानिक कॉन्फिरेशन डिफरेंट है निकल आपका डेट है पेलेडियां आपका डेटन है प्लेटिन आपका कितना है डेटना पूरा पूरा ग्रोप अलग अलग एल्टानिक आपको इसेएट का इसने कहा कि एक electron ऐसे ले लिया 6s1 5d9 यह भी exception है कुछ नहीं कर सकते ठीक है तो platinum का 5d series में आपको platinum याद रखना है ठीक है अब यहाँ पर एक बात याद रख लो तो निकल का group है ना बैटन निकल का निकल का group निकल एक ऐसा group है जिसका कोई भी element पूरे group का कोई भी element सेम जनने electronic configuration follow नहीं करता ठीक है यसे नहीं पढ़ोगे तो पिटोगे इसका कितना है d8 इसका कितना है d10 इसका कितना है d9 तीनों के तीनों अलग electronic configuration तो कर रहे हैं ठीक है कि बाकिए copper silver gold तो है ही एस वन स्वारी एस का एक कर देते हैं d10 कर देते हैं ठीक है नाइन से तो copper silver gold आपके d10 में आते सारे जिंक कैणी ममर करें सारे सारे d10 में आते हैं और निकल वाली family निकल का पूरा group उसको बहुत अच्छे जियाद रखेंगे ठीक है तीनों के तीनों साले उल्टे चलते हैं जैसे देखो निकल d8 पैलेडियम d10 प्लेटिनाम d9 ओके लेटिनाम के साब का d9 है फाइन अब आते हैं लोग f-block के लेमेंट रहे उसकी ब्लॉक की बात कर लिए अमने एप ब्लॉक की बात कर लिए अब करेंगे एक प्लॉक के लिएए अप ब्लॉक अब दी में आपको बता रहा था है F में बनने के लिए D में डालना पड़ता है इसमें भी क्या है कुछ exceptions exist करते हैं जहां पर D का electron F में चला जाता है जिसके वेसे D 0 हो जाता है वहां पर ठीक है तो D 0 से 1 N-2F 1 से 14 तक यह F block element का general electronic configuration है अब देखो इसमें भी हमें सारे आप नहीं रखने हैं कभी नी कुछ जाई हैं इसके electronic configuration बस 3 याद रखने हैं जिनमें D 1 exist करता है बाकि जितने भी हैं इन सम में D का electron F में चला जाता है D 0 हो जाता है तो D 1 किसमें किसमें exist करता है पहले number में 7th number में 14th number में cerium में gadolinium में lutatium में ठीक है तो पहले number का गदेडा लोट गया है ठीक है यह ट्रेक या करना है cerium gadolinium lutatium यह 3 element है जिनमें D 1 exist करता है ओके यह हो गई आपकी 4F series की बात 5F series की बात में सिर्फ एक याद है और यह हम यह भी exception का बहुता है इसका exception तो मतलब गजब लेवल के चला गया इसका exception देखो यह F block का element है लेकिन इसके F में ही electron नहीं है ऐसा exception है देखो इसने क्या किया जो यह जंदली कैसा होना चाहिए लिए 7-2 5-F 1-6-D 1 ऐसा होना चाहिए था हुआ इसका F का electron D में चला गया इसका F का electron क्या हुआ दी में चला गया F1 है इस D2 में convert हो गया बटा 7-2-D2-F0 F में ही electron नहीं मतलब टेक्निकल यह D block का element होना चाहिए समझे रहों F block में है समझे रहे ना exception कितनी अच्छी बात है मतलब mind deploying बात है कि F में ही electron नहीं है block का element होके यह thorium यह 5-F series का जो thorium पहला member है यह याद रखना है 7-F2-D2-F0-F0-F0 उसका F में electron नहीं है यह होगी आपका 5-F series यह होगी आपकी 4-F series sodium, gadolinium, lutatium यतिनों FD1 में adjust करते हैं बागी सारे-सारे D0-D0-D0-OK इन सबका D का electron आपका F में चला जाता है और इसमें कुछी नहीं पढ़ना बेटा electronic configuration में यह more than sufficient the electronic configuration है किसी का electronic configuration लिखके उसका block पता करना उसका group पता करना उसका period पता करना है उसका पीछे करके देख लिया है अब एक-एक block के हमने general electronic configuration देख लिए एक-एक element के देख लिए और 5-Web में बस thorium को याद रखना बिटए thorium यह exception का बाप है, okay palladium भी exception का बाप है, platinum भी exception का बाप है, okay याद रखेंगे, चलो बस होगी आज का ठीक है, thank you all the best, पढ़ते रहिए कि झाव याद रहिए बसाद के वाद गजाए